तो अभी देखिए ये मेरे पास bluetooth किट है और इसमें क्या है कि आप लोग जैसा कि यहाँ पर जानते हैं कि ये bluetooth किट हो गया या फिर आप इसको मॉड्यूल बोलते हैं या पैनल बोलते हैं, जो भी एक पैनल भी आता है। तो इसमें होता क्या है कि फाइव वोल्ट से ये चलता है, जैसा कि सभी लोग यहाँ पर जानते हैं। लेकिन इसमें दिक्कत क्या आता है कि ज़्यादातर जो है कि यहाँ पर ये ख़राब होता है। वैसे तो इसमें bluetooth नहीं है, ये तो नॉर्मल सा है, या मान लीजिए ये वाला छोटा वाला जो माइक्रो में आता है, बहुत ही मतलब जल्दी ख़राब हो जाता है, तुरंत ये ख़राब हो जाता है। तो उससे बचने के लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, ये ख़राब होता है हम लोग को खुद से गलती से ये ख़राब होता है। क्यों होता है चलिए आपको यहाँ पर दिखाते हैं। तो सब में सबसे पहले यहाँ पर जो है कि आपको यहाँ पर इसमें पावर देते हैं। पावर देने के बाद आपको दिखाते हैं कि आपको इस टाइप से यहाँ पर करना है कि ये ख़राब ही नहीं होगा, ठीक है। इस टाइप से आपको यहाँ पर कनेक्शन करना है। तो किस टाइप से करना है, चलिए सबसे पहले इसमें पावर देते हैं, जो कि फाइव वोल्ट का होता है। आप इसमें फोर वोल्ट तक दे सकते हैं। तो हम यहाँ से इसको पावर सप्लाई से दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए फोर पॉइंट टू हमने यहाँ पर सेट करके रखा है। आप अपने मर्जी से यहाँ पर दे सकते हैं, फाइव वोल्ट तक इसमें आप दे सकते हैं। और यहाँ पर मेरा ये आ रहा है फाइव वोल्ट, ठीक है। तो यहाँ पर हम मल्टीमीटर से भी चेक करा देंगे। और इसमें चलिए यहाँ पर आपको कनेक्शन बता रहे हैं किस तरीक़ा से आपको यहाँ पर करना है। तो सबसे पहले इसको हम एडजस्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर जूम कर लेते हैं ताकि यहाँ पर आपको अच्छे तरीक़ा से समझ में आ सके। तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर वोल्टेज दिखा देते हैं कि इसमें वोल्टेज कितना आ रहा है। तो यहाँ पर डीसी हमने बीस वोल्ट पे सेट कर लिया है, ठीक है। इस साइड में रख लेते हैं ताकि आपको यहाँ पर अच्छे से दिख सके। तभी यहाँ पर आपको वोल्टेज दिखा रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये मल्टीमीटर थोड़ा सा जो है कि आगे पीछे यहाँ पर रीडिंग बताता है, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। मेरा जो वोल्टेज है वो फोर पॉइंट ही है, ठीक है, यानी फोर पॉइंट से प्लस है। जैसा कि आप लोग जानते हैं तो फोर पॉइंट इसके लिए काफ़ी है। तो अब इसके साथ में क्या आता है, ये एक कनेक्टर आता है। अगर आप ये लगा रहे हैं या फिर आप एक पैनल लगा रहे हैं, ठीक है, तो इस टाइप से एक कनेक्टर आता है। तो यहाँ पर जैसे ये ख़राब क्यों होता है और किस लिए होता है और इससे आप बचें कैसे, उसके लिए हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं। तो ये तो ज़्यादातर ये तो सबसे पहले ख़राब होता है, ये दो दोनों एक एक ही तरीका का है, देख लीजिए। इसमें थोड़ा थोड़ा सा आपको डिफरेंट यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। ये पीछे साइड में अगर ये आपको ये जो देख रहे हैं ये नया वाला है और ये पुराना वाला है, पीछे थोड़ा सा आपको यहाँ पर डिफरेंट देखने के लिए मिल रहा है। बाकी अगर सामने साइड से देखिएगा तो दोनों यहाँ पर देखिए बराबर है, जो कि दोनों यहाँ पर फाइव वोल्ट से चलने वाला है। वैसे थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट इसके लिए काफ़ी है और इसमें तो आपको फाइव वोल्ट चाहिए चाहिए फाइव वोल्ट इसमें आपको चाहिए, ये वाला या फिर पैनल हो गया, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसका ये कनेक्टर है और ये कनेक्टर हम यहाँ पर लगाते हैं, जो कि ये फाइव वोल्ट का है, देख लीजिए।
तो जैसा कि हम लोग कनेक्शन के टाइम में यहाँ पर करते क्या है, उस हिसाब से भी हम आपको दिखा रहे हैं कि ये ख़राब किस लिए होता है और किस तरीक़ा से होता है। तो यहाँ पर देखिए ये कनेक्टर हमने यहाँ पर लगा दिया है। अब यहाँ पर पावर देने से ये ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किसी में तो यहाँ पर रेड और ब्लैक वायर यहाँ पर मिलता है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर जानते हैं। लेकिन इसमें क्या है, आप देखिए दोनों यहाँ पर वाइट है और इसका देखिए कोई भी यहाँ पर सिंबल नहीं है। यहाँ पर सिंबल दिया गया है लेकिन शायद जो नए इलेक्ट्रिशियन है वो ध्यान नहीं देते हैं यहाँ पर, तो उसके कारण जो है कि ख़राब होता है। तो उसके दिखाने के लिए यहाँ पर हमने ये किस तरीक़ा से कर दिया ताकि ये प्लस का सिंबल हो और ये माइनस का हो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसमें इसको हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। तो ये इसका प्लस का है और ये इसका माइनस का है। तो ये देखिए ये यहाँ पर ऑन हो गया है, ठीक है, ये ऑन हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अब ख़राब किस तरीक़ा से होता है, जैसे कि मान लीजिए कोई भी बोर्ड में या home theatre में या कहीं भी आप इसको कनेक्ट कर रहे हैं या अलग से इसको सर्किट बना रहे हैं, तो एक बार अगर यहाँ पर जो है कि माइनस और प्लस उल्टा अगर हो जाता है तो तुरंत ही ये ख़राब हो जाता है। ज़रा सा भी ये टाइम नहीं देगा, तुरंत ही ख़राब हो जाएगा। और ये तो इसका तो कहना ही नहीं है, क्योंकि ये तो और भी जल्दी ख़राब होती है, तो पता भी नहीं चलेगा कब आपका ख़राब हुआ, ठीक है। इस यहाँ पर कोई इंडिकेशन भी आपको नहीं है, कोई भी यहाँ पर लाइट वगैरह आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलता है। तो अब इससे आपको बचना किस तरीक़ा से वो आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये कनेक्टर हम यहाँ से निकाल दे रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये ख़राब ना हो, कनेक्शन उल्टा करने के बाद भी ये ख़राब ना हो, ठीक है, तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ से फाइव वोल्ट प्लस भी अगर यहाँ पे वोल्टेज जाता है, सेवन वोल्ट एट वोल्ट भी जाते हैं, एट वोल्ट भी जाता है, तो भी ये ख़राब नहीं होगा। क्यों नहीं होगा वो आपको हम बताते हैं। तो देखिए उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको इस टाइप का एक बना लेना है। ये छोटा सा देख लीजिए, ये एक ब्रिज रेक्टिफायर है, यह जो आप छोटा वाला देख रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको माइनस प्लस दिख रहा है, यहाँ पर जीनर डायोड एक आपको दिख रहा है। तो ये डायोड का आपको कितना है ये आपको बता दे रहे हैं। ये मेरे पास थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का है। आप यहाँ पर फाइव वोल्ट का भी डायोड यहाँ पर लगा सकते हैं, फाइव वोल्ट से प्लस आपको यहाँ पर नहीं लगाना है। तो ये मेरे पास थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का डायोड है और हम ये भी इसी को यूज कर रहे हैं। फाइव वोल्ट आप यहाँ पर इसके जगह पर लगा सकते हैं। और ये यहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर है। और इसमें आपको आपको यहाँ पर एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देना है, ये देखिए ये जो है ये माइनस पॉइंट इसका माइनस पे यहाँ रहेगा और ये प्लस है तो ये इस साइड रहेगा प्लस की तरफ डायोड में, ठीक है, इस तरीक़ा से। और बाकी ये जो एसी आता है, और ये हम कहाँ से निकालें वो आप सबसे पहले आपको बता दें, ये एलईडी बल्ब में आपको मिल जाएगा या मोबाइल का चार्जर में जो एसएमडी का काम होता है वहाँ पर आपको मिल जाएगा। बाकी नॉर्मल में तो आपको बड़ा वाला डायोड ही मिलेगा, एसएमडी सर्किट में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। हम भी इसको वीडियो बनाने के लिए निकाला है, ठीक है, ताकि आपको यहाँ पर दिखा सकें। अब आपको यहाँ पर इसको कनेक्ट करना है इस तरीक़ा से बना के। ये देखिए यहाँ पर फाइव वोल्ट का है, ये देख सकते हैं यहाँ पर ये ग्राउंड है, ये फाइव वोल्ट का है, जिसको आपको कनेक्ट किस तरीका से करना है ये देखिए, इस तरीका से आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है, ठीक है, कुछ इस तरीका से। तो इसको सबसे पहले कनेक्ट कर देते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं कि इसको कनेक्ट करने से क्या फ़ायदा है। तो इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। कनेक्ट करते समय आपको थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रहे कि कहीं पे यहाँ पर शॉर्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये शॉर्ट हो जाएगा तो फिर यहाँ पर दिक्कत है। तो ये देखिए कुछ हमने इस तरीक़ा से यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है, देख सकते हैं, ठीक है। माइनस प्लस आपको यहाँ पर देखिए कि करना है। अब यहाँ पर हम यहाँ पर जो मेरा वोल्टेज आ रहा है उसको हम यहाँ पर देते हैं। तो जैसा कि अभी देखिए यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, ये मेरा प्लस साइड है और ये मेरा माइनस साइड है, ठीक है। तो प्लस अगर देखते हैं तो मेरा ये रेड वाला जो है ये प्लस हो गया और ये माइनस हो गया, ठीक है। तो अभी हम सीधा तरीका से इसको दे रहे हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर जो है कि ये ऑन हो चुका है, यहाँ पर आपको दिख रहा है, ठीक है, ये बिल्कुल भी ऑन हो गया है। तो यहाँ पर अब ख़राब क्यों होता है वो आपको हम पहले बता दें, ठीक है। ख़राब किस लिए होता है वो आपको बता दें। जैसा कि अभी हमने यहाँ पर सीधा दिया है, ये देख लीजिए, माइनस में माइनस और प्लस में प्लस। तो अगर आप इसको बोर्ड में इस तरीक़ा से लगाते हैं और कभी भी बाय चांस अगर आपके साथ इस तरीक़ा से होता है कि ये माइनस चला गया यहाँ पर प्लस में, ठीक है, इसको हम यहाँ पर प्लस में दे दिया है और ये जो मेरा प्लस है इसको हम देते हैं यहाँ पर माइनस में, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर माइनस में दिया, फिर भी यहाँ पर देखिए ये ऑन हो गया, ठीक है, आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या है कि किसी भी तरीक़ा से आप दे दीजिएगा तो यहाँ पर ख़राब कभी भी नहीं होगा। जैसा कि ये देख लीजिए, फिर से हम इसको इस, इस साइड में दे रहे हैं और इसको फिर से इस साइड में दे रहे हैं, फिर भी देखिए कि यहाँ पर ये ऑन हो जा रहा है, ठीक है, देख सकते हैं। फिर से आपको यहाँ पर पलट के हम दिखा दे रहे हैं।
ये देखिए, ये कोई भी इसको मतलब फ़र्क अब नहीं पड़ने वाला है। ये देखिए, ये फिर भी ऑन हो गया। तो इस टाइप से आप यहाँ पर जो है कि इसका कनेक्शन कर सकते हैं, ये ख़राब आपका नहीं होगा। आपको उल्टा पुल्टा कोई भी कनेक्शन कीजिए, या फिर आप इसमें कर लीजिए, या फिर आप इसमें भी कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, आप चाहे किसी चीज़ में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा, ठीक है। तो इस टाइप से आप इसको कर लीजिए। और एक चीज़ और आपको बता दें, जैसा कि यहाँ पर अगर मान लीजिए आपका वोल्टेज यहाँ पर ज़्यादा चला गया तो होगा क्या, ये जो डायोड है ये आपस में शॉर्ट हो जाएगा, क्योंकि ये आपको किट को ख़राब नहीं होने देगा, ये आपस में शॉर्ट हो जाएगा। शॉर्ट होने के बाद है कि अगर आप चाहते हैं तो आगे में रेजिस्टेंस भी आप लगा सकते हैं, जो कि पैंसठ ओम्स का होना चाहिए, रेजिस्टेंस आप आगे में लगा सकते हैं, ठीक है, ताकि वो रेजिस्टेंस पे यहाँ पर जो है कि वो एक फ्यूज का काम कर ले वहाँ पर। लेकिन अभी हमने यहाँ पर रजिस्टेंस नहीं लगाया है, क्योंकि रजिस्टर लगाने से होता क्या है कि वोल्टेज जो है कि वहाँ से ड्रॉप हो जाता है। तो ड्रॉप होने के लिए, बचाने के लिए हमने रजिस्टर नहीं लगाया है। और आपको ये लगाने में फाइव वोल्ट ही यहाँ पर आपको सप्लाई देना है, या आप अठहत्तर जीरो पाँच से दे दीजिए, या तो फिर और भी किसी तरीका से फाइव वोल्ट अगर बन रहा है तो आप इसमें फाइव वोल्ट दे दीजिए। आपको यहाँ पर अब माइनस प्लस नहीं देखना है और ये ख़राब भी नहीं होगा, उल्टा लगा दीजिए, सीधा लगा दीजिए, ठीक है। तो इसी पे वीडियो था। चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर से कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वैसे तो वीडियो सारे लोग देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बोलना पड़ता है। तो अगर आपको लगता है कि वीडियो में हमने कुछ आपको सिखाया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।